हेलो दोस्तों, उम्मीद है आप अच्छे से होंगे। intraday trading के लिए किसी भी crypto coin को कैसे सेलेक्ट किया जाता है, इसका एक गोल्डन रूल होता है, वो मैं आपको आज के इस वीडियो में बताने वाला हूँ। वैसे तो इस टॉपिक के ऊपर मैं एक पूरी डिटेल वीडियो बता बना चुका हूँ, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। एक क्राइटेरिया होता है day trading के लिए कॉइन को सिलेक्ट करने का। कोई भी कॉइन उस क्राइटेरिया पे पूरा उतरता है ना, तो उसमें आप आंखें बंद करके ट्रेड लें, ten percent, fifteen percent, twenty percent, twenty five percent profit मिलता है, प्रॉफिट लें, प्रॉफिट बुक करें, tata bye bye, next coin में जंप इन कर जाएं। वो वीडियो आप सबसे पहले देखें, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, आपको बहुत सारी न्यू चीज़ें सीखने का मौका मिलेगा। उसके बाद इस वीडियो को कंटिन्यू करें। गोल्डन रूल, सबसे पहले तो एक दो छोटी छोटी बातें वो आपने जहन में रखनी है, जो पुरानी वीडियो में मैं नहीं बता पाया हूँ वो मैं आपको आज बता देता हूँ। बहुत सारे लोगों का ये भी सवाल होता है, सर हमें टेक्निकल समझ नहीं आता है, कुछ ऐसा सिंपल सा रोल बता दिया जाए हमारी आंखों के सामने, वैसा अगर कोई कॉइन आ जाए हम उसमें एंट्री लें और प्रॉफिट हमें आसानी से हो जाए day trading के थ्रू, वो मैं आपको बताने वाला हूँ। सबसे पहले देखें वॉल्यूम देखना होता है, लास्ट पे मैं गोल्डन रूल बताता हूँ, आपको सारा समझ आ जाएगा। वॉल्यूम दो तरह का होता है, आप ये नहीं कि सर इसमें तो वॉल्यूम बढ़ रहा है लेकिन प्राइस क्यों नीचे आ रही है। वॉल्यूम दो तरह का होता है, जो भी एक्सचेंज के ऊपर टोटल वॉल्यूम लिखा होता है ना कॉइन के आगे कि इसमें आज इतने बीटीसी की या यूएसडी की ट्रेड हुई है, इतने वॉल्यूम की, वो ज़रूरी नहीं है कि जितना वॉल्यूम होगा उतना ही कॉइन ऊपर जाएगा, ठीक है। जो सेलिंग प्रेशर भी आता है ना, सेल और बाई का जो प्लस होता है ना, कॉम्बिनेशन होता है, वो is equal to total volume होता है। ये कन्फ्यूजन सबसे पहले दूर कर लें। ऐसा नहीं कि वो वॉल्यूम बढ़ा हुआ है तो इसका मतलब उतने वॉल्यूम के बीटीसी या यूएसडी। देखें अगर आपको नज़र आता है 24 बीटीसी का वॉल्यूम है इसमें, तो इसका मतलब ये नहीं कि 24 बीटीसी इसमें बाइंग आया है, वो टोटल है, इसमें ज़्यादा सेलिंग भी हो सकता है, बाइंग भी हो सकता है। प्राइस की तरफ देखेंगे ना तो आपको पता चल जाएगा कि प्राइसेस ऊपर जा रही हैं तो इसमें बाइंग प्रेशर ज़्यादा है, इसमें बाइंग वॉल्यूम ज़्यादा है, वो intraday trading के लिए अच्छा कॉइन होता है। टेक्निकल मैं कुछ भी नहीं बता रहा, सिंपल आपने कोई भी ट्रैवल कर रहे हैं या आप क्लासरूम में बैठे हुए हैं या आप काम कर रहे हैं, बिज़नेस कर रहे हैं, आपने ये क्राइटेरिया देखना है, टेक्निकल या चार्ट पे जाने की ज़रूरत नहीं है, उसमें एंट्री ले लेनी है, ठीक है। वॉल्यूम के बाद अगर अच्छा ये भी देखना है कि वो टॉप गेनर में इतना ना बड़ा हो कि 200% ऊपर बढ़ा हो, फिर ऐसे ऐसे नहीं करना है आपने। तो आपने वो देखना है जो मीडियम मीडियोकर लेवल को फोर्थ फिफ्थ पोजीशन पे हो, वॉल्यूम भी अच्छा बढ़ रहा है, बाइंग वॉल्यूम आ रहा है, नेगेटिव नहीं बाइंग वॉल्यूम आ रहा है। यूँ तो जो टॉप लूज़र होते हैं उसमें भी वॉल्यूम ज़्यादा होता है, वो सेलिंग वाला होता है। तो ये कन्फ्यूजन दूर कर लें। कोई ऐसा आता है उसमें फ्लक्चुएशन ज़्यादा, सेकंड रूल होता है फ्लक्चुएशन, प्राइस में उथल पुथल होनी चाहिए। ज़्यादा जिसमें वॉल्यूम बाइंग का ज़्यादा है, प्राइस ऊपर जा रही है, थोड़ी सी नीचे आ रही है, फिर ऊपर जा रही है, हायर एंड हायर बन रहे हैं, उसमें फ्लक्चुएशन तो आपको दिखेगी, ठीक है। लेकिन गोल्डन रूल ये है कि आपने सबसे पहले, मुख्तसर सी ये वीडियो है क्योंकि मैं चाह रहा था कि वो जो वीडियो आपने देख ली है उसके बाद ये अगर आप इम्प्लीमेंट करते हैं तो आपके लिए काम और ज़्यादा आसान हो जाएगा। गोल्डन रूल ये है देखें पूरी जो पूरी Cryptocurrency मार्केट में पचास हज़ार सत्तर हज़ार कॉइन्स होंगे, सबको ट्रैक करना इम्पॉसिबल है। कोई भी इलोन मस्क को भी नहीं पता होगा कि सारे कॉइन्स कौन से हैं। अगर आप उसको किंग मानते हैं क्रिप्टो का या बिजनेस का, ज़ाहिर है वो नंबर वन पे रिचेस्ट पर्सन है, उसको भी नहीं पता होगा। कोई भी गुरु है उसको नहीं पता होगा। मेरी अगर आप बात करें तो ज़ाहिर है मैं रोज़ तीन चार कॉइन्स की स्टडी करता हूँ। मेरी फेवरेट लिस्ट में कम से कम साठ सत्तर कॉइन्स हैं, वो भी सात आठ साल के बाद। उनमें मैं देखता हूँ कोई बाइंग पॉइंट पे आता है तो मुझे वो अपॉर्चुनिटी दिखती है, मैं उसमें बाइंग करता हूँ। वही जो बार बार सपोर्ट लेवल, वही बार बार प्राइसेस नज़र आती हैं। जब वो नीचे आ जाती हैं, जहाँ पे प्राइस पहले पंप हुई होती है, मैं उसमें एंट्री ले लेता हूँ, मुझे प्रॉफिट हो जाता है। सेवेंटी परसेंट चांसेस होते हैं कि प्रॉफिट हो जाता है। इसी तरह आप आज सही अपने टेन कॉइन्स उठा लें। टेन कॉइन्स का मैं आपको बता दूँ, टॉप जो टोटल मार्केट कैप पे जाएंगे ना, टॉप टेन नहीं उठाने हैं, ये ना करें। टॉप टेन में तो ज़्यादा फ्लक्चुएशन समटाइम होती ही नहीं है। दो तीन कॉइन वहाँ से ले लें, कार्डानो ले लें। वैसे तो आप सबकी प्राइसेस को आपका पता होना पता होना चाहिए, रोज़ रोज़ देखना शुरू करना है आपने, ठीक है। उसमें से तीन चार कॉइन ले लें या डॉट ले लें, टॉप ट्वेंटी में आ जाता है। उसके बाद जो फेवरेट कॉइन की लिस्ट बना लें, दस कॉइन से शुरू कर लें, रोज़ाना उठ के आपने उसकी प्राइस देखनी है। जब भी प्राइस पंप होती है उसकी प्राइस आपने देखनी है रोज़ाना। जब आप एक मंथ लगातार वो दस कॉइन्स की प्राइस देख लेना, आपको क्या होगा, आपको फिर चार्ट की भी ज़रूरत नहीं है, टेक्निकल एनालिसिस की भी ज़रूरत नहीं है, फंडामेंटल एनालिसिस की भी ज़रूरत नहीं है। ये तजर्बा करके देख लें। इस वीडियो में आप एक महीने के बाद आप मुझे कमेंट करके बता देना कि कैसा ये एक्सपीरियंस रहा है। सिर्फ प्राइसेस देखनी है, कुछ भी नहीं करना है, ठीक है। उससे क्या होगा, मार्केट क्रैश भी होगी ना तो आपको पता होगा यार यहाँ से मैंने रैली मिस कर दी थी, मार्केट क्रैश होने के बाद ये यहाँ पे आई है, ठीक है, तो मुझे यहाँ पे एंट्री लेनी बनती है। फिर चाहे आपको मार्केट के गुरुज बता रहे होंगे मार्केट और नीचे जाएगी और नीचे जाएगी और नीचे जाएगी, ऊपर जाती है तो वो कहते हैं और ऊपर जाएगी और ऊपर जाएगी, कुछ भी कह रहे होंगे साइड पे करें। आपने कौन सा शॉर्ट टर्म ट्रेडिंग करनी है, आपने तो day trading करनी है, प्रॉफिट कमाना है, बाय बाय कर देना है। आपने उस कॉइन में एंट्री करनी है, स्टॉप लॉस नहीं लगाना आता है, minus six to seven percent stop loss लगा लें नीचे। वो अमूमन जब आप शॉर्ट टाइम फ्रेम पे करते हैं तो इतनी परसेंटेज कवर हो जाती है। वैसे ये तरीका गलत है, लेकिन अगर स्टॉप लॉस नहीं आता है लगाना तो आपको वो आना चाहिए। वैसे उसका लिंक भी डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल देता हूँ कि किसी भी ट्रेड का स्टॉप लॉस कैसे लगाते हैं। पाँच मिनट का तो टाइम फ्रेम होता है day trading के लिए। खैर ये सारी टेक्निकल बातें मैंने आपसे वादा किया था कि टेक्निकल बात कोई नहीं होगी। दस कॉइन्स को रोज़ाना देखना शुरू कर देना है, उसकी प्राइसेस ज़ुबानी याद होना शुरू होगी ना तो सपोर्ट एंड रेसिस्टेंस खींचने की भी ज़रूरत नहीं है। नीचे आएगी आपको पता चल जाएगा, ऊपर जाएगी आपको लगेगा नहीं यार ये हाई है, मैंने बाय नहीं करना है, सही है। तो मार्केट के गुरुज कुछ भी कहते रहें, आपके पॉइंट पे जब प्राइस आई तो आपने बाई कर लेना। अब इसके बाद थोड़ा सा आगे बढ़ना है, दस से बारह कर लें, ट्वेल्व से फिफ्टीन कॉइन्स ले लें दो महीने के बाद। फिर पिछले वालों को भी याद रखें, ये नहीं कि आगे जो भी कहता जा रहा है उसको अपनी लिस्ट में ऐड करते जाएँ, नहीं।
उसको देखते जाएं देखते जाएं, न्यूज़ आती है आपको पता होगा यार यहाँ से प्राइस पंप हुई थी। सिर्फ और सिर्फ क्या है, देखने से, ऑब्जर्व करने से, या एक्सपेरिमेंट कर लेना। मैं ये चाहता हूँ कि मेरा हर मेंबर ये कमाए पैसे, उसको किसी भी यूट्यूबर की या किसी भी मेंटोर की या किसी भी गुरु की ज़रूरत ना पड़े। वो अपनी दुकान पे बैठा है, वो अपने घर में बैठा है, रूम में बैठा है, ग्राउंड में बैठा है, दोस्तों के साथ बैठा है, उसके सामने वो प्राइस आई तो उससे पता हो यहाँ पे मैंने बाइंग करनी है। वो कैसे पता चलेगा? आप बेशक कुछ भी ना सीखें, रोज़ाना आपने देखना शुरू कर देना। एक मंथ के बाद और क्लैरिटी आएगी, दो मंथ के बाद और आएगी, थ्री मंथ के बाद और आएगी, सिक्स मंथ के बाद आपको जितना नॉलेज उन पंद्रह कॉइन का, दस कॉइन का जो आप रोज़ाना देखते हैं, जितना आपका नॉलेज होगा, किसी को भी I can bet उतना नॉलेज नहीं होगा। आपकी प्राइस जो आंखों आंखें जो रोज़ाना देख रहे हैं उन प्राइसेस को, दो मिनट का काम है, सुबह उठ के देख लेना, एक दफ़ा रात को देख लेना। आप पोर्टफोलियो तो मेरा ख्याल है कि बीस पच्चीस दफ़ा देखते होंगे या हज़ार दफ़ा भी देखते होंगे। कुछ ऐसे भी हमारे जाले हैं, बैरियर्स हैं, ठीक है, लेकिन प्राइसेस को दो तीन दफ़ा रोज़ाना देखना, बाकियों को साइड पे कर दें, उनमें ही day trading करनी है, मज़ा आना शुरू हो जाएगा। उन्हीं से प्ले अराउंड करना है, पता चल जाएगा सुबह इतनी थी अब इतनी है, इनके दरमियान में मुझे प्राइस के डिफरेंस से प्ले अराउंड करना है। बाकी अपनी जो एबिलिटीज़ हैं crypto coins में, कंप्लीट क्राइटेरिया क्या होता है, लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया गया, उसको लाजमी देखें। पहले भी देखी हुई है, मुझे पता है मैक्सिमम लोगों ने, नाइन्टी परसेंट लोगों ने वो वीडियो देखी है, वो वायरल भी हुई थी हमारी वीडियो, लेकिन फिर भी मैं कहता हूँ मेरी इस गोल्डन एडवाइस के बाद वो दोबारा देखें। एक साल के बाद देखें ट्वेंटी हो जाएंगे कॉइन, दो साल के बाद बेशक सिक्सटी हो जाएं। आपकी अपनी कैपेसिटी है जितना आप प्राइसेस को ऑब्जर्व कर सकें। तीन साल के बाद वो एट्टी भी हो सकते हैं, पूरी की पूरी। एट्टी का मतलब पता क्या होता है, फिफ्टी का भी मतलब पता क्या होता है कि मार्केट आपकी मुट्ठी में है। जब मार्केट मुट्ठी में होती है ना, तो मार्केट खांसी भी लेती है ना, तो प्राइसेस आपके हाथ में होती हैं। ऐसे प्रॉफिट आता है, ऐसे सेल करें, टाटा बाय बाय। रोज़ाना प्राइसेस देखने से ये भी पता चलेगा कि यहाँ से प्राइसेस उठा करती हैं और यहाँ से नीचे आया करती हैं, उस लेवल पे जाके सेल कर दिया, इस लेवल पे बाय कर लिया। आसान है ट्रेडिंग, मुश्किल नहीं है। ये बात मेरी जहन में रखने हैं, हम सिर्फ कंसिस्टेंट नहीं रहते हैं। बड़े लोगों को ये वीडियो पसंद आएगी, कंसिस्टेंट नहीं रहेंगे, रोज़ाना प्राइसेस नहीं देखेंगे, मज़ा आया आगे चले गए, कोई और वीडियो देख ली, तीसरी देख ली, पिछले को भूल गए। हमारा जो ब्रेन है ना, अगर उसको हंड्रेड वर्ड्स या एट ए टाइम बताया जाए ना, वो बीस या पच्चीस ही जहन में रखता है, वो भी अगर फ्रेश जहन हो, हम यंग एज में हो तो, बाकी वो भूल जाता है। इतने वो twenty twenty five percent information absorb करता है। तो why not जो इन्फॉर्मेशन इतनी अथेंटिक है उसको आप जगह दें, बाकियों को साइड पे करें। अगर आपको लगता है कि आपको वन परसेंट भी नॉलेज मिला है तो वीडियो को लाइक एंड शेयर करना मत भूलिएगा। अपना ख्याल रखिएगा। Happy trading, take care.